दोस्तों, एक सवाल का जवाब मैं ढूंढ रहा हूं पिछले कोई 1-1.5 साल से। मुझे समझ नहीं आ रही कि साइम अयूब की एक फैंसी नो लुक शॉट के पीछे पड़ के pakistan क्रिकेट बोर्ड उनमें से क्या निकालना चाहते हैं।
pakistan बहुत बुरी तरह फैंटी खाते हुए हार गया। यहाँ पे बड़े बच्चों की तरह मारा है ऑस्ट्रेलिया ने pakistan को। सो मुझे तकलीफ हो रही है।
pakistan vs Australia पहला odi मैच भाई, कंग्रेचुलेशंस टू मोहसिन नकवी। फखर जमान जैसा बैट्समैन निकाल के घंटा साइम डाला था भाई, जो 2-3 रन पे आउट होकर चला गया। अब्दुल्ला शफीक डाला था भाई, जो सारे के सारे ओवर ज़ाया करके चला गया। शापर का किंग भी नहीं चल सका। पहले मैच में आपको बदतरीन शिकस्त हुई है। बॉलर्स ने जान मारी है, जहां क्रेडिट बनता है उनको क्रेडिट देंगे, लेकिन आपके बैट्समैन क्या कर रहे हैं भाई? ना अब्दुल्ला चला, ना बाबर चला, ना साइम अयूब, ना कामरान, ना भाई सलमान अली आगा, ना भाई आपका इरफान नियाजी। नसीम शाह को दुआएं दो जिसने 40 रन कर दिए तो आप 200 पार चले गए, वरना 150 पे आपकी आज पतलूनें उतरनी थी और आपने जलीलो ख्वार होकर हारना था।
अरे भाइयों, कहीं पे गिल्ली डंडे का टूर्नामेंट हो रहा हो ना तो भैया हमें बता दो, हमने अपनी नल्ली 11 को भेजना है भाई, ताकि ये लोग गिल्ली डंडा ही खेल लें, क्योंकि क्रिकेट तो भाई इनके बस की बात ही नहीं है ना खेलना। odi में ये लोग 203 ही बना पाए, जहां पे odi में टीमें 350, 380 80 रन बना रही हैं और हमारी नल्ली 11 कितना 203 पे ही भाई पूरी टीम ही खत्म हो गई।
ऑस्ट्रेलिया के हाथों में जनाब pakistan की टीम रोंदी गई है। 203 रन का जनाब मुश्किल से टारगेट दिया। नसीम शाह अगर परफॉर्म ना करता तो भाई हमारी टीम 150 के ऊपर भी जो है वो मेरे ख्याल में मुश्किल तक पहुंच सकती है। अगर बात करें हमारी ओपनिंग स्टैंड की, और 12-13 इनिंग्स हो चुकी है, ना हमारा साइम अयूब परफॉर्म करता है, ना हमारा अब्दुल्ला शफीक परफॉर्म करता है। हाईएस्ट स्कोर इनका 35 स्कोर है पार्टनरशिप के अंदर। और उसके अलावा आज अगर बात करें मिचेल स्टार्क के हाथों आए हैं साइम अयूब, पहले 2-3 बॉलें खेली हैं जनाब, टाटा बाय बाय आउट होकर चले गए, ना हमारे अब्दुल्ला शफीक ने परफॉर्म किया। तो भाई नसीम शाह की मेहरबानी है कि उसने 200 तक स्कोर पहुंचवा दी है।
करके गई थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर। क्या मतलब कि ये खेलना भूल चुके हुए हैं। टेस्ट के अंदर ये लोग अलग क्रिकेट खेल रहे होते हैं, T20 के अंदर अलग क्रिकेट खेल रहे होते हैं। साफ दिख रहा था कि पाकिस्तानी टीम को odi खेलना भूल चुका हुआ है। ये भूल चुके हुए हैं कि odi cricket कैसे खेलनी है। 203 के ऊपर ऑल आउट हो गए हैं। 50 ओवर नहीं से पूरे खेले गए। पहले 4 ओवर के अंदर अब्दुल्ला शफीक ने 2 मेड इन ओवर खेले। ये क्रिकेट आपने खेलने की है। कब से आपको जिसको कहते हैं ना दिमाग में है ऑस्ट्रेलिया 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 सीरीज। ओ भाई हमें पता है तुम लोग नहीं जीत सकते, एटलीस्ट एफर्ट्स तो करो। pakistan की हिस्ट्री का वन ऑफ the worst मैं समझता हूं, इससे भी कोई बुरा वर्ड होगा ना तो ये ओपनिंग पेयर है हमारा। और ये डरे हुए थे, ये बुजदिल अप्रोच के साथ गए थे। इनका जिसको कहते हैं ना दिमाग के अंदर पहले ही खौफ था कि हम ऑस्ट्रेलिया में खेल रहे हैं। वैसे जैम्पा ने बाबर को डांस करवाया पिच के ऊपर। बाबर आजम आउट कैसे हुआ आपने देखा है कि बाबर आजम पूरा ही हिल गया, उसका जिसको कहते हैं ना ऑफ स्टंप गिर गया। बाबर आजम के स्पिन को खेलना भूल गया। कोई भी स्पिनर आएगा बाबर को आउट कर लेगा। पावर प्ले में जनाब रिजवान साहब आए हुए हैं और रिजवान ने रच के टुक टुक लगा दी। बॉलर से फाइट किया कि चलो हम थोड़ा फाइट तो कर पाएंगे, थोड़ा जज्बा तो दिखा पाएंगे, वरना तो इन बल्लेबाजों ने कोई कसर नहीं छोड़ी। इनको जरा सी शर्म नहीं रहेगी हुई। दुनिया मार्च पे चली जाएगी, pakistan की टीम तब भी पावर प्ले के अंदर 30-35 करेगी।
इनको ये पता ही नहीं है कि पावर प्ले को यूटिलाइज करना है। 60 बॉलों पे उन्होंने 35 किया पहले 10 ओवर के अंदर। हमने सोचा था कि वो एकदम से pakistan की क्रिकेट ऊपर चलेगी, इंडिया की नीचे आ गया, pakistan जीतेगा ही जीतेगा। पकड़ के इनका हाल देख लो क्या कर रहे हैं परफॉर्मेंस। ऑस्ट्रेलिया के कमेंटेटर हमारा रच के मजाक उड़ा रहे थे, बना रहे मजाक उड़ा रहे हैं, वो हमारा मजाक बना रहे थे वो, और आप मजाक बनवा रहे थे।
घंटा बजा दिया ऑस्ट्रेलिया ने आज पकड़ के हमारा। ना हमने अच्छी बॉलिंग की है और बैटिंग में भी हमसे नहीं हुआ और हम हार गए हैं। बाबर आजम घंटा भी नहीं चला, ठुस फायर कर रहा है, मेरा घंटा, मेरा घंटा नहीं चल रहा, घंटा बजा दिया पकड़ के ऑस्ट्रेलिया ने हमारा। मेरे घंटे के किंग, मेरे घंटे के किंग, मेरे घंटे के किंग, बाहर आओ। और भाई दोस्ती यार यहाँ लेके जाओ, पिटे हम जलील हो गए हैं, जलील हो गए हम। कैसी क्रिकेट है यार, मतलब कोई इंटेंट नजर नहीं आती। कप्तान है हमारा, वो ना रन करता है, ना उसका मुंह सुजा होता है, ना उसके चेहरे से कोई इंटेंट नजर आती है, ना उसके बल्ले में कोई इंटेंट है। वो ओपनर है हमारे, वो अपनी पारी लेके चले गए। मतलब यार शर्म आनी चाहिए यार आप लोगों को। बढ़ गए यार, बढ़ गए हम, बढ़ गए हैं यार। ऑस्ट्रेलिया ने पहले बॉलिंग में आपकी कुतू वाली की है, फिर ऑस्ट्रेलिया ने आके आपकी बैटिंग में आपको एक्सपोज किया है, आपके घंटे को जो नेपाल के खिलाफ रन। मतलब यार दिमाग मेरा खराब हो रहा है तो क्या यार। बाबर आजम के फैन हो भाई, सबसे पहले टाडा घंटा भाई ना रन करता है, ना इसके मुंह में इंटेंट है, ना इसकी शक्ल पे कोई इंटेंट है, इसकी शक्ल पे रोना लिखा हुआ है, इसके बल्ले से रन नहीं निकलते।
बाकी हमारे ना बाबजी the king कर पाए हैं। अगर किसी की भी बात करें हर बंदा फ्लॉप रहा है, हर बंदा फ्लॉप रहा है। इन्होंने जनाब ठेका ले लिया हुआ हारने का। पाकिस्तानी अवाम से बात करते हैं, सर क्या कहेंगे, हमारी टीम जिधर जाए जिधर जाए ना की कटवाती है, ना की कटवाती है, ना की कटवाती आ रही है।
सर जी सारा कुछ तो आपने बोल दिया, हमें बोलने का छोड़ा ही आपने क्या।
हाँ
यही है कि नाक कट जाती है हमारी हर मैदान में, जब भी देखें तो हार जाते हैं। अगर मुश्किल सेमीफाइनल में पहुंच जाए हमारी कोई टीम तो फाइनल तक वो तो बिल्कुल बेड़ा गर्क हो जाता है।
हाँ हाँ
अभी हांगकांग चल रहा था, वो उसमें भी फाइनल में हार गए। मतलब कि कभी इन्होंने ट्रॉफी का तो इन्होंने टेस्ट लिया ही नहीं है ट्रॉफी का, मतलब क्या।
हाँ हाँ हाँ
और देखा जाए तो अभी जिस तरह बॉबी को जितना लोग उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, उसको चाहिए था कि परफॉर्म करता वो।
बिल्कुल कमबैक करता, सेंचुरी करता, पता लगा कमबैक किया।
हाँ, पता लगता कि यार मैंने कम बैक किया, लेकिन उनसे सीधा खेला नहीं जाता और नई नई वैरायटी मारने की कोशिश करते हैं।
हाँ हाँ
सैम अयूब है तो उसको सीधा खेला नहीं जाता और पुठी पुठी शाटें मारता है।
ये सैम अयूब से समझ नहीं आती कि भाई इस बंदे ने कौन सी ऐसी जादुई छड़ी पकड़ी हुई है, इस बंदे को बाहर नहीं निकालते।
बस क्या करें, बस वो आप सारा आपको पता ही है इस मुल्क में जो आता है किस तरह आता है और हर चीज़ आपको पता है।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन देखो अगर आपकी सही तरीके से आप अपना जो बैट है आपका उसके मुताबिक आप खेलें ना, आप नई वैरायटी मारने की क्या ज़रूरत है आपको। और आप खेल भी स्टार का आपको बॉलिंग करवा रहा है, आप एवं ही मतलब आगे निकल के मारने की कोशिश कर रहे हैं, रुको उसको खेलो, वनडे खेल रहा है तो T20 थोड़ी ना खेल रहा है, तो उसने बोल्ड कर दिया।
सर आपको उम्मीद है अगले मैचेस के अंदर या कब तक हमारी क्रिकेट जो है वो रिवाइव हो जाए?
आपने क्या तमाशा लगाया? अभी 2 टेस्ट मैच जीता नहीं है pakistan, क्यों ऐसे अभी दो टेस्ट मैच जीता नहीं है।
सर टेस्ट टेस्ट मैच जीता है तो भाई आगे क्या, आगे आगे कौन कौन सी मौत पड़ गई है?
हाँ अभी तो नहीं, आगे ठीक ऑस्ट्रेलिया में आपको पता है ऑस्ट्रेलिया में अभी टीम गई है, अभी दो मैचेस जीत के गई, आप एक मैच हार गई, आप पूरी वाट लगाने लग गए pakistan टीम की।
हाँ
भाई pakistan इसे परफॉर्म करेगा, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में जो भी टीम जाती है एक दो मैच वो उनको डोमिनेट करती है, एक दो मैच।
हाँ, 3 मैचेस की सीरीज है, अगर 2 में डोमिनेट करके तो सीरीज उन्होंने जीत जानी।
अभी अगला तो भाई 2-1 से चलो कोई बात नहीं, अगर 2-1 से जीत भी जाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया के गए हैं, pakistan कोई अफगानिस्तान या श्रीलंका में नहीं बैठी हुई वहाँ, ठीक है। अगला मैच इंशाल्लाह।
तो लूले लंगड़े तो नहीं है ना क्रिकेट, उन्होंने भी खेल लिया, हमने भी खेल लिया, तो जीते ना, क्यों नहीं जीत रहे? हमारे पास प्लेयर नहीं है, उनके पास भी प्लेयर है, हमारे पास।
हम काफ़ी देर बाद आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया है, ऑस्ट्रेलिया का अब जाके टीम एडजस्ट करेगी इंशाल्लाह, अगला मैच उम्मीद करते हैं कि बेहतर होगा।
मतलब जब तक इन्होंने एडजस्ट होने हमने व्हाइट वॉश हो जाना।
तो कोई बात नहीं, वाइट वॉश हो गया, पहले इतनी बार हो गई, एक बार फिर हो जाएगा, हार सहने की आदत पड़ गई।
<laughs> मतलब आपको कोई दुख नहीं है, कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है कि भाई हमारी पाकिस्तानी टीम जो है वो, हाँ
कोई दुख नहीं, दुख किस बात का, ये भी गम की तरह पी लेंगे सनम, कोई टेंशन नहीं।
<laughs> मतलब आपको उम्मीद नहीं थी ना कि pakistan, हाँ <laughs>
ना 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 ना, इस तरह की गलती तो कर ही नहीं सकते ना, उम्मीद कहाँ लगानी है, बेवफा के साथ उम्मीद
हाँ। सर क्या कहेंगे, अगर आज नसीम शाह ना चलता तो आपकी टीम 150 के ऊपर भी आउट थी।
तो ठीक था, अच्छा था। 15 ओवरों में ऑस्ट्रेलिया मैच खत्म करती है, हमारे गए इतना लंबा सफर करके, रेस्ट भी तो करनी थी ना।
<laughs> मतलब आप चाहते हैं कि हमारे प्लेयर्स को जल्दी वो हरा के रेस्ट करते।
हाँ रेस्ट करते आराम से, 15 150 करते, वो 15 में करते।
शॉपिंग शॉपिंग करते हैं वहाँ पे,
हाँ
हाँ
फिरते डुलते हैं, कोई वहाँ के बर्गर, वहाँ पे पिज़्ज़ा टेस्ट करते हैं कि कैसे हैं वहाँ के, तो ये इसलिए जाते हैं।
<laughs> वो तो इधर भी बहुत करते हैं
नहीं वो इधर करते, पर उधर का अपना मज़ा है ना भाई, आप समझ नहीं पा रहे, उधर का अपना मज़ा है।
हाँ, बीच पे जाते हैं,
उधर।
हाँ
ऑस्ट्रेलिया के बीच पे जाते हैं, वहाँ पे फोटो शूट करते हैं, तो ये जाते इसलिए हैं, बाकी तो उनका कोई काम नहीं है।
सर कब तक हमारी क्रिकेट रिवाइव हो जाएगी?
2050 तक इंशाल्लाह।
<laughs> 2050।
देखिए ऑस्ट्रेलिया के अंदर pakistan का जीतना नामुमकिन था, है और रहेगा। हम कभी जिंदगी में ऑस्ट्रेलिया को नहीं हरा सकते। और रिजवान भाई का ओवर कॉन्फिडेंस देखो तो देखो जी, इसका ये मतलब तो नहीं है कि हम ऑस्ट्रेलिया में कभी नहीं हारे तो हम यहाँ पर जो है वो कभी नहीं जीते तो हम क्या नहीं जीत पाएंगे। भाई तुम कभी ना जीते थे, ना जीते हो, ना जीत पाओगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम ने जिस किस्म की बॉलिंग करवाई है वो मिचेल स्टार्क की इन स्विंग आउट स्विंग देखकर यकीन करो pakistan के जो ओपनर्स है उधर ही बिल्कुल लेट गए। वो ultra pro max no look Saim Ayub, वो तो नो लुक ही है भाई, वो बंदा नजर ही नहीं आता पिच के ऊपर। पता नहीं ऐसी कौन सी जमाल गोटा खाता है कि इसको बाथरूम जाने की जल्दी होती है, आता है पिच के ऊपर 2 मिनट में चला जाता है। आज भी यहां पर सिर्फ एक ही रन बनाकर आउट हो गया और उसके सामने यकीन करो वो बेचारा मिचेल स्टार्क को देखते उसका सुसु निकल गया पैंट के अंदर और पजामा उसने पीला कर दिया था हरे पजामे को। ये pakistan के प्लेयर्स हैं जो ऑस्ट्रेलिया में जाकर यहां पर भाई अगर स्टेटमेंट देखोगे तो हम ऑस्ट्रेलिया में जाकर ये करेंगे, हम ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया को हराएंगे। तुम्हारे बाप, मैं यार क्या बोलूं मैं तुम लोग को, शर्म नहीं आती तुम लोग को ऑस्ट्रेलिया में जाकर इस तरीके से एक्सपोज हुए। ये नसीम शाह के मैं पाँव पड़ता हूं और नसीम शाह के मैं जो है पाँव को हाथ लगाता हूं कि जिसने थोड़ी बहुत इज्जत बचाई है। pakistan 200 के करीब पहुंचे, वरना ये टीम 150 भी बनाने के लायक नहीं थी। pakistan की टीम ने पूरा फैसला कर दिया कि हम 150 से भी पहले लेट जाएंगे भाई, हमारी ये टीम 150 बनाने के लायक भी नहीं है। नसीम शाह पता नहीं कहां से चल गया यार, 40 रन बनाए हैं नसीम शाह ने 39 बॉलों में, 4 छक्के मारे हैं। लानत फिर ये pakistan के बैट्समैनों के ऊपर जो इतने बड़े बड़े pakistan में बैट्समैन भरे पड़े हैं, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, साइम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, कामरान गुलाम, अबे कितने तुम लोगों ने बैट्समैन पाले हुए हैं। वो बैट्समैन नहीं गधे हैं, गधे जाहिल हैं सबके सब।
नसीम शाह आकर यहाँ पर 4-4 छक्के मार रहा है, उससे रन स्कोर हो रहे हैं, वो स्पिन को अटैक कर रहा है। बाबरो है वो यार, इस बंदे को बाबर आजम को पता नहीं है कि लेग स्पिन खेलते कैसे, जिंदगी में ये कभी लेग स्पिनर के आगे जो है रन नहीं बना सकता। आज भी यहाँ पर एडम जंपा ने आके थोड़ी सी बॉल इधर उधर कर दी और फाड़ दिए इसके। यार कोई शर्म है? ये देखो, मुझे हार जीत से कोई मसला नहीं है, हार जीत होती रहती है, लेकिन यार कम से कम बंदा फाइट करके हारता है, थोड़ी बहुत इज्जत देके हारता है। ये तुम लोगों ने कौन सी क्रिकेट खेली है? 150 के ऊपर पूरी की पूरी pakistan की टीम गई, 150 के ऊपर। ये नसीम शाह के 40 रन हटा लो तो बाकी आपके पीछे बचता क्या है? बाबा जी का ठुल्लू। यार मैं खुद हैरान हूं कि ये बंदा क्या है नसीम शाह, इसको ओपनिंग कराओ, मुझे नहीं पता, नसीम शाह को अगले मैच में ओपनिंग पर लेकर आओ, ये बंदा ओपनिंग में शानदार चलेगा, कम से कम ये 2 नंबर 2 टके के जो अब्दुल्ला शफीक और ये साइम अयूब वगैरह इनसे बेहतर ही खेल लेगा, इसको क्यों ओपनिंग में नहीं लाते? ये अजीबो गरीब pakistan के क्रिकेट का लोगों ने मजाक बना के रखा है। खुद सोचो ये कौन से प्लेयर है, नो लुक साइम अयूब है, वो स्टेडियम में नजर ही नहीं आता। ये अजीब बेगैरत इंसान ऐसे कौन से जो है वो बाबर आजम को टुई देता है या pakistan के चीफ सिलेक्टर्स को जो है अपने काम करवाता है कि वो बंदा बार बार टीम के अंदर आ जाता है फेल होने के बावजूद। कितनी इसके इंटरनेशनल में 100 से मुझे बताओ। इसने T20 खेला, इसने वनडे खेला और इसने T20 और टेस्ट में जो है हगा है पहले जाकर। और अब जब यहाँ पर बात आती है क्या कहते हैं भाईजान pakistan की जीत होगी यार, जय हार क्यों कौन नहीं, अबे भाई जाहिर सी बात है, हाँ यहां से pakistan ऑस्ट्रेलिया के अंदर 200 का टारगेट देकर तुम समझ रहे हो कि ऑस्ट्रेलिया को हरा लोगे? अगर ये समझ रहे हो तो तुमसे बड़ा कोई बेवकूफ नहीं है। ऑस्ट्रेलिया वालों को यहां पर 400 का टारगेट दोगे वो वहां पर भी चेस कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास यार खुद सोचो बॉलर्स के नाम पर हमारे पास खाली वो फेंकते हुए भागते हुए स्पिनर्स हैं। ये है pakistan के बॉलर्स जो इस टाइम पे सिर्फ भाग भाग के स्पिन बॉलिंग करेंगे। अभी तुम लोग देख लेना क्या होता है pakistan का। नहीं मुझे चलो ठीक है हार जीत होती रहती है, बॉलर्स के ऊपर गुस्सा करना बेवकूफ़ी है, लेकिन ये जो बैट्समैनों ने हगा है यहाँ पर इतना बड़ा हगा है बाकी बैट्समैनों ने, भाई घंटे के किंग ने आज क्या कुछ किया कि नहीं भाई, 37 रन 37 रन बनाए बाबर आजम ने। लेकिन आज की डेट में अगर तुम सिर्फ बाबर को क्रिटिसाइज करोगे तो गलती होगी। देखो बाबर की तो चलो लानत फिरी हुई है, उसकी तो वो किस्मत में ही जो है लानत लगी हुई है, लेकिन ये जो रिजवान है 71 बॉलों में 44 रन, कितनी 71 बॉलों में 44 रन, ये किस बात का क्रिकेटर है? ये कैप्टन है, हमेशा कैप्टन फ्रंट से लीड करता है, कैप्टन आके फ्रंट से खेलता है, ये 44 रन।
ये तो दुआ करो आप लोग भाई नसीम शाह और भाई वो शाहीन शाह अफरीदी को, जिसने नीचे से आके भाई 60-70 रन जोड़ दिए, तुम लोग 200 पे पहुंचे हो। वरना तुम लोगों की जो औकात है ना भैया 130-40 वाली है odi में भी। odi में तुम लोगों ने क्या क्या उखाड़ा है भाई बता दो। हमारे जितने भी भाई नंबर 1 सो गोल्ड बैट्समैन थे क्या बनाए हैं, किसी ने कुछ नहीं किया। वो हमारे ओपनिंग प्लेयर सैम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, अबे भाई क्या लोग जान छोड़ने के तुम लोग भाई, कभी तो 50 रन की पार्टनरशिप दे दो। 13 मैच ये लोग खेल चुके हैं एज अ ओपनर, एक में भी भाई 50 की पार्टनरशिप नहीं लगाई, 40 की भी नहीं लगाई। ये है इन लोगों की भाई औकात। बातें सुनो आलो, अब्दुल्ला शफीक मैं जी ABWR हूँ, वो सैम अयूब मैं जी क्या ना मैं pakistan का सईद अनवर हूँ। अबे तुम लोगों ने कभी देखा है ABWR को खेलते हुए? कभी देखा है सईद अनवर को खेलते हुए? अपनी हालत देख लो यार, तुम लोग उसे तो भाई बल्ला नहीं उठा जा रहा, और तुम लोगों ने भाई क्या नाम है ओपनिंग करनी है pakistan की तरफ से।
मजीद हमारा pakistan का नाम मत बदनाम करो भाई, छोड़ दो तुम लोग ओपनिंग प्लेयर मत बदनाम करो। और मुझे समझ नहीं आती यार ये दो किसकी पर्चे हैं यार, क्यों यार तुम लोग बार बार मौका दे रहे हो। जो भाई ओपनिंग प्लेयर घर में फ्लॉप हो रही है वो बाहर के घंटा भाई रन करेंगे, बताओ मुझे। बाबर आजम साहब आज 37 रन बना के गए हैं यार, इसको तो आज कुछ नहीं कहना क्योंकि यार कमबैक कर रहा है और अच्छी आज शेप में नजर आ रहा था, मतलब आज अच्छे टच में आ रहा था। मोहम्मद रिजवान हमारा कैप्टन 71 पे 44, भाई टेस्ट खेल रहे हैं। एक समय पे तो भाई मैं वो वीडियो बना रहा था, फेसबुक के पे अपलोड कर रहा था कि भैया अभी लंच ब्रेक कर दो, ये तो टेस्ट चल रहा है ना, ओडीआई तो है नहीं, ये खाना वाना खा के फ्रेश हो के ना ये दूसरे सेशन में आ जाएंगे। ओ भाई, और जिस कैप्टन की अप्रोच थकी होगी, डिफेंसिव अप्रोच होगी, क्या घंटा तुम लोग जीतोगे ओडीआई में 71 पे 44। अबे भाई तुम आसपास कहीं भाई ऑस्ट्रेलिया में कोई गटर वटर है बताओ यार, वहां भी इनको दो चार डुबकियां लगवाओ ताकि भाई इनको होश आ जाए कि हम ओडीआई खेल रहे हैं, टेस्ट नहीं खेल रहे। वो कामरान गुलाम 6 पे 5, भाई तू मुल्तान में नहीं खेल रहा, एमसीजी में खेल रहा है ऑस्ट्रेलिया में, तुझे भी भाई नींद से उठना पड़ेगा, रन करने पड़ेंगे। वो इरफान खान बेचारा अच्छे है, वो भी टच में नजर आ रहा था, वो भाई अनलकी तरीके से रन आउट हो गया। शाहीन शाह अफरीदी 19 पे 24, नसीम शाह 39 पे 40। जिस अब मैं क्या बोलूं, जिस स्पिनर के अगेंस्ट रिजवान और बाबर स्ट्रगल कर रहे थे, शाहीन, नसीम शाह और शाहीन ने उसी भाई।
मैम पहला मैच बॉलिंग ने अच्छी परफॉर्मेंस की, लेकिन हम बात करें बैटिंग में इतनी गंदी बैटिंग।
देखिए, आपने नसीम शाह का नाम लिया है तो उस बंदे को सीरियसली हैट्स ऑफ, इतना अच्छा परफॉर्म करता है वो, चाहे T20 उठा के देख लो जो रिसेंटली गुजरा है, जी जान लगा दी उसने इंडिया के मैच के अंदर।
ठीक है, बिल्कुल, लेकिन घंटे कहाँ हैं?
ठीक है, मैं वही कहने लगी हूँ कि उसके बाद आप बात करें pakistan के किंग की, जो लोग बड़े इमोशनल होते हैं, वो pakistan का किंग है भी है कि नहीं हम तो नहीं मानते, खैर उसको, हमारे लिए वो एक नॉर्मल सा पर्सन है कि वो परफॉर्म नहीं करता है।
ठीक है, ठीक है, हाँ
ठीक है, जो 37 वो बंदा आज करके गया, इसके तो हाथ उड़वा देने चाहिए, इसके हाथ उड़वा के म्यूजियम में रखवा देने चाहिए और वहां पर बताना चाहिए कि ये बाबर आजम के हाथ है, अगर कोई और नहीं अच्छा खेलेगा उसके साथ भी यही किया जाएगा।
बिल्कुल, ठीक है, हाँ हाँ। साइम अब्दुल्ला का क्या करना है भाई? टेस्ट क्रिकेट में मैक्सिमम 35 और ओडीआई क्रिकेट की बात आई तो 10 पार नहीं जा सके।
इनको लीग्स खिला लो, ये वहां अच्छा खेलेंगे।
हाँ, नो लुक शॉट लिखवा लो।
हाँ वो लगवा लो, सिर्फ एक इसको शॉट आती है, ये वही लगा लगा के लगा लगा के लगा लगा के, मुझे लगा कि इसके पीछे की शर्ट फट जाती है, वो भी नहीं लगाने दी इसको।
आज तो मिचेल स्टार्क ने वो भी लगाने नहीं दी।
मतलब साइम अयूब तुम कर क्या रहे हो बीच में?
ठीक है, हाँ
इतना अच्छा हमारा एक opener batsman hard hitter Fakhar Zaman कहाँ है, आपने वो क्यों नहीं रखा बीच में भाई?
ठीक है, बिल्कुल, हाँ, उसकी फिटनेस नहीं है और इनकी फिटनेस है।
फिर उसकी फिटनेस नहीं है, फौजी बंदे की फिटनेस नहीं है।
हाँ
फौजी बंदा आपको 60 की उम्र में मिलेगा ना, उसकी फिटनेस आप चेक करना, आपको पता चलेगा फौजी ऐसे होते हैं।
ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
और साइम की कौन सी फिटनेस है, वो तो लंगूर है, उसके हाथ में अंगूर पकड़ा दिया गया।
साइम की पर्ची है ना, फिटनेस नहीं है, पर्ची जिंदाबाद।
अब फिर पर्ची है तो फिर पर्ची है तो पर्ची आप देख लें, पीसीबी को जूते पड़ने चाहिए, मोहसिन नकवी को जूते पड़ने चाहिए, और स्पेशली जो सिलेक्टर है उसको जूते पड़ने चाहिए कि भैया आप ऑस्ट्रेलिया गए हैं स्पेशल पैसे ज़ाया करके टिकट लगाकर वहां पर क्या करने के लिए, बीचेस पर बिकनी वाली लड़कियां देखने गए हो बस।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल, तो लगा ऐसा ही रहा है।
हाँ ऐसे ही है, आप तस्वीरें खिंचवा रहे हो, यहाँ पर आप गोरियों को देखने चले गए जैसे जिंदगी में कभी कोई औरत नहीं देखी आप लोगों ने।
अब आप यूएसए गए थे तो $25 लेके तस्वीरें बनवा रहे थे। ठीक है, हाँ।
3 दिन आपने प्रैक्टिस नहीं किया, प्रैक्टिस के अलावा आपने वहां पर किया क्या है, बस आप ये बता दो।
आज बैटिंग में किस पर ज्यादा गुस्सा आया कि ये जो है ना,
होटल रूम बैटिंग में यार एक ही बंदा जिसमें मुझे <laughs> चढ़ता है और वो बाबर आजम है।
ठीक है, चॉपर किंग।
वो जिम्बाब्वे है, वो घंटा है, इतना वाकई सही कहते हैं, वो मंदिर का घंटा, उसको हर कोई बजाता है और उसको बजाना भी चाहिए।
ठीक है, आज जंपा साहब ने दूसरी बॉल पे बजा दी है, बोल्ड कर गया।
मुझे लग रहा था, मुझे तो क्या एडम ज़म्पा को ना बोल्ड नहीं करना चाहिए, इसके सर पे मारनी चाहिए थी, इसको थोड़ा देर ना रेस्ट दे दिया ताकि इसको निकाल के ना, सीरियसली इसको निकाल के ना आप फखर ज़मान को लेकर आए, वो अच्छा परफॉर्म करेगा।
ठीक है, ठीक है,
क्योंकि हमें भी पता होता है कि मैं देखिए पहले भी काफ़ी दफ़ा ये बात की है कि pakistan की जो अवाम है वो मोहसिन नकवी से, पीसीबी से ज़्यादा बेहतर जानती है कि किसको टीम में रखना चाहिए, किसको बाहर फेंकना चाहिए।
बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल,
इन सारों को शॉपर में बंद करो, डस्टबिन में फेंक दो, ठीक है, डस्टबिन में फेंक के फिर उनके ऊपर कंटेनर गिरा दो।
ठीक है,
सीरियसली इतनी गंदी परफॉर्मेंसेज, इतनी गंदी परफॉर्मेंसेज।
जबरदस्त, बिल्कुल
एंड सीरियसली मैं कहती हूँ नसीम शाह बेचारे का क्या कसूर है, वो बॉलिंग में भी अच्छा परफॉर्म करे, बैटिंग करे, एग्जैक्टली इतनी मेहनत वो बच्चा कर रहा है एंड आप कैचेस मिस कर रहे हो।
ऐसा ही है। बॉलिंग करे, बैटिंग और कैचेस भी उसकी बॉल पे छूटे। ठीक है, ऐसा ही है,
आपको तो सूर्य कुमार यादव का कैच याद होना चाहिए, उसने T20 जितवा दिया और यहाँ पर हम पहला ODI हार के बैठे हुए हैं, वो ऑस्ट्रेलिया से हार के बैठे हुए हैं।
ऐसा, बिल्कुल,
मतलब भाई क्या चीज़ है, यहाँ पर हमने बामुश्किल बामुश्किल इंग्लैंड से सीरीज जीती है, उसके बाद वही घटिया तरीन बंदे उठा के आपने टीम में रख दिए हैं, बाबर आजम को ले आओ, साइम अयूब को, अब्दुल्ला शफीक को ले आओ।
ठीक है, बिल्कुल, ठीक है, ठीक है,
मतलब ये टैलेंट है आपका। हम कहते हैं हमारे पास टैलेंट बहुत है, टैलेंट बहुत है, टैलेंट नहीं चाहिए हमें, परफॉर्मेंस चाहिए।
ठीक है, बिल्कुल, चलें।
आप परफॉर्म करें, परफॉर्म करेंगे तो कुछ मिलेगा, नहीं तो जूतियों का हार आपके।
अब 204 रन का टारगेट है भाई, और ऑस्ट्रेलिया ने ये जो 50 ओवर्स में चेज करना है। अगर यहां पर 260-70 होता ना, शायद मैं ये कहता कि ये जो है वो डिफेंड होगा, या मुझे जो है वो होता कि यार 50-50 चांसेस मौजूद हैं। लेकिन ये रन 203 रन कोई बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप बॉलिंग करें वो अलग बात है, अदरवाइज जो है वो चेज करना उनके लिए इतना मुश्किल मुझे जो है नजर नहीं आ रहा है। और बात करें अगर अब्दुल्ला शफीक की, यार ये क्या घटिया बैटिंग कर रहा है यार ये बंदा, मुझे बता दें। जो दो टेस्ट सीरीज हो चुकी हैं, इससे रन नहीं बने, अब ODI में इसको ऑस्ट्रेलिया में लेके चले गए हैं और ऑस्ट्रेलिया में जनाब से जो है वो 26 बालों में 12 रन, पहले तो जो है वो इन्होंने जो है वो बनाया हुआ था टेस्ट मैच, और उसके बाद आउट कौन सी बॉल पे हुआ, आउट कौन सी बॉल पे हुआ, बॉल को छोड़ने का भी तरीका नहीं है, ये किया और बॉल जो है खुद आके बैट पे लगा और जो आउट। इनके इतना डर के खेल रहे थे ना ये अब्दुल्ला शफीक कि ऐसा लग रहा था इसे बॉल जो है पता नहीं खा जाएगी, बॉल जो है इसको अड़प कर जाएगी, कि बॉल से बचते बचते जो है कैच दे दिया, इतना घटिया तरीके से आउट। कोई ऐसा मैच छोड़ा नहीं है जिसमें जो है वो आप ये कह सकते हैं कि घटिया तरीके से ये आउट ना हुआ हो अब्दुल्ला शफीक। उसके बाद बात करें Saim Ayub, no look shot, इसने भी कसम निकाली हुई है कि भाई मैं जो है रन नहीं बनाऊंगा, मुझे बार बार जो है वो मौका मिलेगा, बार बार मुझे जो है वो इसी तरह से जो है वो पर्ची पे खिला लिया जाएगा, लेकिन कसम है मैं रन नहीं बनाऊंगा। आज फिर देखें जनाब आते साथ आउट, पिछली जो 15 इनिंग्स में एक भी 50 प्लस की पार्टनरशिप ही नहीं है इन दोनों के दरमियान, चाहे वो जो है वो अब्दुल्ला शफीक हो, चाहे वो इसका क्या नाम है, यानी कि कोई जो है वो क्या पार्टनरशिप है ये, एक भी जो है वो पार्टनरशिप जो है वो इन्होंने ऐसी नहीं लगाई कि जो है वो जिसका आप ये कह सकते हैं कि कोई तारीफ के काबिल हो, चाहे वो अब्दुल्ला शफीक हो, चाहे वो बाबर आजम की बात करें। बाबर आजम ने कुछ शॉट्स तो अच्छे खेले, 4 चौके लगाए, 44 बॉलों पे 37 रन बाबर आजम ने लगाए, लेकिन बाबर आजम से उम्मीदें ये नहीं है। बाबर आजम को कम अज कम 60-70 रन यहां पर जो करना चाहिए। अगर 60-70 रन भी आप नहीं कर सकते pakistan के, आप जो है वो सबसे बड़े बल्लेबाज बनते हैं, फिर क्या फायदा। अब ये ट्रेंड बनेगा, मुझे मालूम है, बना हुआ है बल्कि, कि बाबर की वापसी हो गई है भाई, बाबर ने क्या कमाल की कवर ड्राइव खेली है, लेकिन भाई हमें आपकी कवर ड्राइव से मकसद नहीं है, मतलब नहीं है। हमें जो है वो आपके जो है वो ये 15, 20, 30।
और मुझे याद है मैं न्यूजीलैंड में था जब साइम अयूब, pakistan ने 5 T20 series खेली थी, साइम अयूब भी वहाँ पर थे, खेले थे। उन्होंने ऑकलैंड के अंदर एक 40 प्लस रन की इनिंग खेली थी, उसमें 1-2 छक्के लगाए थे नो लुक शॉट के। मैंने उस दिन व्लॉग किया था, मैंने कहा था दोबारा आपको ये नो लुक शॉट नज़र नहीं आएगा उनका पूरी सीरीज़ में, और नहीं नज़र आया था, क्योंकि इंटरनेशनल में ऐसा नहीं होता कि आप फैंसी शॉटें मार रहे हैं तो आगे भी आपको लगेंगी, दूसरी टीम फिर वर्क करके आती है। ये PSL नहीं है जहाँ पर आपको पिंडी की या मुल्तान की पार्टी विकेटें मिलेंगे और जो दिल करेगा आप जैसी मर्जी शॉट खेलेगा, और आपके सामने हारिस रऊफ जैसे बॉलर होते हैं। यहाँ पे पैट कमन और मिचेल स्टार्क हैं, डिफरेंस है दोनों चीज़ों में, ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। और आपको एक चीज़ पता है, साइम अयूब की आखिरी 5 T20 innings और शाहीन अफरीदी की आखिरी 5 T20 innings में शाहीन अफरीदी के रन ज़्यादा हैं जो शाहीन ने खेले हैं। मतलब 1-2 मैचेस ऐसे हैं जिनको बारी नहीं आई है, जो उन्होंने खेली हैं 5 इनिंग्स, उनके 59 रन हैं, उसमें से 2-3 not out भी हैं। साइम अयूब के 45 रन हैं। ये मैं आपको बता देता हूँ, शाहीन की लास्ट 5 इनिंग्स में एक में 13 है, एक में 23 है, एक में 0 है, एक में 9 है, एक में 14 है। जबकि साइम अयूब के लास्ट 5 इनिंग्स में एक में मैक्सिमम स्कोर जो है 17 है, फिर 6, 2, 14 और 6 है। आप उनका टेस्ट का रिकॉर्ड देख लें, 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज खेली है, एक 50 है। इससे पहले बांग्लादेश के खिलाफ 2 टेस्ट मैच खेले हैं, 2 50। उससे पहले मेलबर्न के अंदर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक टेस्ट मैच खेले तो कोई रन नहीं थे उनके, मतलब कोई 50 वगैरह स्कोर नहीं की थी उन्होंने। मुझे याद है वो जो मेलबर्न में टेस्ट खेला था, वो टेस्ट सीरीज भी मैंने कवर की थी। उस वक्त भी ये बातें हो रही थी कि इनको साल 1.5 साल टीम के साथ रखा जाएगा और उसके बाद इनको टेस्ट या वनडे के अंदर फॉर्मेट में रखा जाएगा, फिल वक्त इनको हम T20 में रख रहे हैं। ये pakistan की उस वक्त सिलेक्शन कमेटी और टीम मैनेजमेंट, सिलेक्शन कमेटी में वहाब रियाज थे, टीम मैनेजमेंट में मोहम्मद हफीज़ थे, ये कहा गया था। अगरचे मोहम्मद हफीज़ ने भी ये कहा था, मगर फ़ौरन तौर पर उनको टेस्ट भी खिला दिया था, मेलबर्न में ही खिला दिया, यानी एक जो कहा उसके एक हफ्ते के बाद ही इनको टेस्ट खिला दिया था। और ये pakistan में होता है, उस बंदे के लिस्ट ए में 1500 रन नहीं है, 1500 रन नहीं है साइम अयूब के, और आपने उनको वनडे कैप भी दे दी है। या तो उन्होंने T20 और टेस्ट के अंदर मतलब धूम मचा दी हो ना, फिर तो वनडे कैप दें। वहां पे भी स्ट्रगल कर रहे हैं, पे भी स्ट्रगल कर रहे हैं। मतलब pakistan की पार्टी विकटें उसके ऊपर रन नहीं हुए हैं और आप मेलबर्न की पिच के ऊपर उनको कैप दे रहे हैं कि आप वनडे भी खेलो जी, किस वजह से? आप देखिए pakistan के अंदर हर बंदा ये बात करता है कि साइम अयूब जैसा लकी pakistan की क्रिकेट हिस्ट्री में पैदा नहीं होगा। साइम अयूब जैसा लकी बंदा जिसको इतने चांसेस मिले हों, किसी और को इतने मिले तो मुझे दिखा दीजिए। और फिर उनके साथ खेल रहे हैं अब्दुल्ला शफीक, जो कि मुझे ज़्यादातर पे लगता है कि अच्छे टैलेंटेड हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आप उनके वनडे का रिकॉर्ड देख लें वर्ल्ड कप के अंदर 100 है 350 है, क्योंकि लास्ट pakistan ने वनडे वही खेला है और ज़्यादा उनको चांसेस मिले नहीं है, मतलब 12 वनडे उन्होंने खेले हुए हैं, तो उनका थोड़ा बेहतर है, बट उनकी फॉर्म बिल्कुल ही ख़त्म हुई हुई है। अगरचे उन्होंने 100 ज़रूर किया ये इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ में, मगर उसके बाद वो डबल फिगर में उनकी मेरे ख्याल एक आधी इनिंग ही है, ये 6 इनिंग्स के अंदर फिर 100 किया, उसके बाद डबल फिगर में कोई इनिंग नहीं है उनकी इंग्लैंड के खिलाफ भी। साफ नज़र आ रहा है उनकी फॉर्म भी थोड़ी डाइसी हुई हुई है। I don't know कि उनकी फॉर्म को क्या हुआ है, बट एक ओपनर है जिनमें कुछ है नहीं, दूसरे ओपनर हैं जिनमें जो इनकी फॉर्म गिरी हुई है। तो ऐसे में अगरचे मुझे लगता है कि अब्दुल्ला शफीक को ड्रॉप करना जो हल
पूरे 50 ओवर नहीं खेल सका, जिसके इम्कानात थे कि हाँ जी pakistan की शायद बस का नहीं है पूरे 50 ओवर खेलना। 117 पे 6 खिलाड़ी pakistan के टॉप ऑर्डर के आउट होकर जा चुके थे। ये तो नंबर 9 पे नसीम ने आके ज़रा 40 रन जो जोड़े हैं, और ऊपर से फिर उसके ऊपर जब 8वें नंबर पे शाहीन बैटिंग करने आया तो उसने 24 रन जोड़े हैं, तो करते कराते 200 के पार पहुंचा pakistan. वरना तो ऊपर वाले तो बिल्कुल अभी 32 ओवर हुए थे, छठी विकेट जब गिरी थी 117 पे 6 आउट pakistan के टॉप ऑर्डर के सारे के सारे ही हो चुके थे। ये नीचे टेल वालों ने आके कुछ ना कुछ रन जोड़े हैं तो pakistan 200 के पार पहुंचा है, वरना लग रहा था 160 170 मैक्सिमम यहाँ तक पहुंचेगा pakistan और जाके कहानी ख़त्म हो जाएगी। तो ये तो अगले मैच में इनको करना चाहिए, जो नीचे वाले हैं इनको ऊपर भेजेंगे, चलो भाई तो नीचे से बैटिंग शुरू करनी चाहिए। नीचे वाले देखें हाईएस्ट रन स्कोरर नंबर 9 पे जो खेलने आया वो, चलो रिजवान के 44 रन हैं, लेकिन हाईएस्ट मैं इसी को ही मानूंगा कि जिस तरीके से ये खेल के गया 39 गेंदों पे 40, तो ये नीचे वालों की उल्टी गिनती शुरू करवानी चाहिए जिस तरीके से कहानी चल रही है। तो एक्सपेक्टेड ही था कि pakistan 50 ओवर तो शायद मुश्किल से ही खेलेगा, लेकिन we were hoping कि कुछ ना कुछ थोड़ी सी बेहतर ऊपर से ज़रा परफॉर्मेंस देखने को मिले। खैर वैसा तो हुआ नहीं है। बाबर आजम थोड़े अच्छे टच में दिखा, लेकिन जाम्पा ने जब बोल्ड किया वहाँ, उसके बाद तो फिर देख के मतलब रिवर्स गियर ही लगा रहा, तू चल तो मैं आया। I don't know what Kamran Ghulam was doing. गेंद तो अच्छा ही पड़ा, लेकिन वो स्मिथ की कॉपी करने की कोशिश कर रहा था, गेंद ऐसे ब्लॉक करके बल्ले से या, तो भाईजान ऐसा नहीं चलता यहाँ पे, this is Australia. और यहाँ पे फिर Pat Cummins in fact he was laughing के भाई ये कर रहा क्या, करना क्या चाहता है ये, what he is trying to do. तो अगली गेंद पे उसने बाउंसर मारा है तो आंखें बंद। वो तो मुझे याद आ गया कि मैं भी एक मैच में खेल रहा था, बॉलर बड़ा तेज़ था, तो उसने बाउंसर मारा था, भाईजान मेरी तो आंखें बंद हो गई।
लगेंगे हैं टुल्ले ही, वो इस वजह से आपको टुल्ले लगेंगे कि क्योंकि नसीम शाह वो प्रॉपर बैट्समैन तो है कोई नहीं, तो वो उसका जिसे कहते हैं शॉट मारने का स्टाइल और वो उसकी बॉडी पोजीशन, बल्ले का स्विंग, ईच एंड एवरीथिंग, वो थोड़ा सा वाकई लगता है कि ज़रा टुल्ला टाइप। लेकिन कनेक्ट उसने 4 के 4 छक्के सही मिडल ऑफ the bat किए हैं, सही जिसे कहते हैं ना proper middle of the bat, क्योंकि ये मेलबर्न के अंदर हो रहा है मैच, तो ग्राउंड इतना छोटा है नहीं वहाँ पर आपको ना छक्का मारने के लिए ठीक ठाक किस्म की टाइमिंग, ठीक ठाक किस्म की जान चाहिए। बड़ा ग्राउंड है, उसको पार कराना आसान नहीं होता। तो नसीम शाह का पहला जो छक्का था वो उसका अगर आप देखें मिडल ऑफ the bat लगा, डीप मिड विकेट के ऊपर उसने एबट को मारा, वो ज़बरदस्त किस्म का शॉट था। उसके बाद अगले 3 छक्के नसीम ने स्पिनर को मारे हैं। उससे अगला मारा मैक्सवेल को निकल कर बिल्कुल straight down the ground, side screen के पास, ठीक है, वो ज़बरदस्त किस्म का छक्का था। उसके बाद उसने 2 छक्के जैम्पा को एक ही ओवर में मारे, और वो जो जैम्पा को 2 छक्के मारे वो भी दोनों आप यूँ समझे कि एक पे तो नसीम शाह निकला लेकिन वो exactly to the pitch of ball आ नहीं सका था थोड़ा लाइन की वजह से, लेकिन येट अगेन वो सम how the other manage कर गया अपने स्विंग के साथ बॉल को उठाना। दो, एक छक्का और एक चौका ना नसीम शाह के ऑलमोस्ट आप यूँ समझे रेप्लिका है। वो लेंथ तो मैं कहूँगा कि ऑलमोस्ट 19-20 का फर्क था, लाइन का डिफरेंस ठीक ठाक था। दो जिसमें छक्का मारा वो और जो उसके बाद चौका मारा वो, छक्का मारा वो थोड़ा सा अंदर था, विकेटों की तरफ गेंद था, उस पर नसीम शाह ने दोबारा लॉन्ग ऑन क्रॉस कराई, ठीक है। जो चौका मारा ना उसके बाद वो बहुत बाहर था, outside the off stump ball, और उसको नसीम शाह ने डीप कवर के ऊपर से, जाहिर बात है निकला हुआ था, बॉडी का जिसे कहते हैं वो काइनेटिक एनर्जी थी, ठीक है, गेंद उसकी लपेट से थोड़ा दूर था, लेकिन सम how the other Naseem Shah जो है ना उसने लपेट ही दिया, उसने कहा अल्लाह का नाम लेके मारो देखा जाएगा, वो लग गया उसका डीप कवर्स के ऊपर से चौका हो गया। फिर उसके बाद जो छक्का मारा, जो उसका बेसिकली चौथा छक्का बनता है, वो भी जिसे कहते हैं नसीम शाह ने लॉन्ग ऑन ही कवर जिसे कहते हैं वो करवाई है क्लियर। 3 छक्के नसीम शाह ने लॉन्ग ऑन के ऊपर से मारे हैं, एक मारा है वो जो पहला वो डीप मिड विकेट के ऊपर से। और नसीम शाह की हिटिंग शिटिंग देखकर बंदा कहता है कि यार इतना जिसे कहते हैं ऑस्ट्रेलिया में ना आप थोड़ा सा दिल गुर्दा रखें ना, आप खेल लेते हैं। अब pakistan का प्रॉब्लम वही हुआ है ना जो pakistan के साथ अक्सर odi cricket में हो जाता है कि स्टार्ट ले लेते हैं हमारे प्लेयर्स, उसके बाद आउट हो जाते हैं।
कि क्लूलेस हैं, पिछली 12-13 बारियों में ये इसी तरह ही 5 7 8 10 12 15 इस तरह रन्स करते हैं तो विकेट गिर जाता है। तो यही कहानी चल रही है, चाहे वो टेस्ट मैचेस की बात हो या वनडे की बात हो। अब इन दोनों को चांस काफ़ी मिल रहे हैं, मैच आफ्टर मैच मिल रहा है साइम अयूब और अब्दुल्ला शफीक को, लेकिन क्लूलेस हैं। 32-34 की एवरेज जो है अब्दुल्ला शफीक की भी 28-30 मैच हो गए हैं, मेरे ख्याल में इतने कम मैचेस नहीं है, काफ़ी मौके मिल रहे हैं, मौके काफ़ी मिले हैं, वर्ल्ड कप भी खेल के आया, एक्सपीरियंस अब काफ़ी आ जाना चाहिए, लेकिन वैसी परफॉर्मेंस दिख नहीं पा रही।
और काफ़ी जो दोस्त हैं कुछ कराची के जर्नलिस्ट, उन्होंने मैं ट्वीट शीट देखा कि जी अनलकी साइम अयूब, अनलकी कैसा भाई, अनलकी क्या है, गेंद जो है किसी और ने पकड़ के बल्ले से अंदर ले आया विकेटों में, खुद खेल रहा है, बैटिंग कर रहा है, तो अनलकी कैसे हो गया? इनसाइड एज लगा और वो बोल्ड हो गया। तो कभी ऐसा डिफेंड करने की कोशिश करते हैं इस तरह की कि जो बंदा हंसने लग जाता है कि यार ये क्या तरीकाकार है। अनलकी, अनलकी क्या है भाई, उसमें क्या अनलकी वो होता है कि हाँ जी चलो आप नॉन स्ट्राइकर एंड पे खड़े हुए हैं, सीधा शॉट दूसरे वाले बैट्समैन ने मारा है तो बॉलर के हाथ से लग के जो है विकेट पे लग गई, आपका बल्ला जो है वो क्रीज से बाहर ही रह गया, ये है अनलकी, इसको बोलते हैं अनलकी। अपनी खुद ही बैटिंग कर रहे हैं, बल्ले से आगे गेंद अंदर आ गया और जाके बोल्ड हो गया, तो वो कैसे अनलकी हुआ? तो खैर ओपनिंग तो पता ही है हमें जिस तरह से ये खेलते हैं, और टेस्ट मैच वाली फीलिंग आई है बीच में, बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे कि ये कोई टेस्ट मैच खेल रहे हैं। मैंने वो ट्वीट भी खैर किया कि 25, 23, 24 ओवर हो गए, 75 को रन।
दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि जो pakistan की जनता है और pakistani media है उसका रोना धोना स्टार्ट हो गया है और pakistan को बुरी तरह से ऑस्ट्रेलिया ने फेंटा लगा दिया है। pakistan दरअसल इन दिनों ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर है। पहला ODI match में ऑस्ट्रेलिया ने pakistan को ऐसा फेंटा लगाया कि pakistan हमेशा के लिए याद रखेगा। और दोस्तों, पैट कमिंस की धुआंधारी पारी देखकर pakistani media के होश उड़ गए हैं। और दोस्तों, 2 विकेट से pakistan को मात खानी पड़ी है और pakistan बोलते थे हमारी क्रिकेट बहुत आगे जा रही है। दोस्तों, pakistan न तो अपने होम ग्राउंड में जीत पाता है, न है कहीं बाहर दूसरे देश में जीत पाता है। और pakistan की जनता का रोना धोना हमेशा चला रहता है। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और जो pakistan की जनता है वह बोल रही है कि जो अच्छे खिलाड़ी थे वो उन्होंने इस मैच में नहीं खिलाए हैं। सैम अयूब जैसे खिलाड़ी का है ना इस मैच में बाबर आजम चला है, ना रिजवान चला है। और जो इनका बॉलर शान था उसने थोड़े से रन बनाए, बाकी किसी बैट्समैन ने अच्छे रन नहीं बनाए। दोस्तों चलो इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, उसके बाद मिलते हैं वीडियो के बाद। जय हिंद जय भारत दोस्तों।